भाइयों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे सरसों की बुआई से लेकर कटाई तक की पूरी जानकारी और हम सरसों की वैज्ञानिक खेती के बारे में भी बात करेंगे। यानी हमारे इस वीडियो के मुख्य बिंदु बुआई का समय, तापमान व मिट्टी, उन्नत किस्में, खेत तैयारी, खाद, बीजोपचार, सिंचाई प्रबंधन, खरपतवार नियंत्रण, खाद डालने का शेड्यूल और स्प्रे का शेड्यूल। यानी हम इस वीडियो में सरसों की वैज्ञानिक खेती यानी बुआई से लेकर कटाई तक की पूरी जानकारी के बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों, आप हमारा वीडियो शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें ताकि पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में समझ में आए। और दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और अधिक से अधिक किसान साथियों के साथ शेयर भी जरूर करें। जैसा कि दोस्तों, इस साल सरसों का मार्केट भाव बहुत ही अच्छा मिल रहा है और इस साल अधिक से अधिक किसान भाई लोग सरसों की बुआई कर रहे हैं, क्योंकि दोस्तों इस फसल से अन्य फसलों से ज़्यादा मुनाफा हो, हो रहा है और कम लागत में किसान भाई लोग अधिक से अधिक इसकी पैदावार भी ले रहे हैं। इसलिए दोस्तों, इस साल मैंने भी देखा कि किसान भाई लोग बढ़ चढ़कर सरसों की बुआई कर रहे हैं। दोस्तों, हमारा इसमें पहला बिंदु आता है बुआई का समय। जैसा कि दोस्तों, कुछ किसान भाई लोग सरसों की बुआई 20 सितंबर से 10 अक्टूबर तक कर देते हैं, तो यह सरसों की बुआई का सही समय होता है। लेकिन कुछ किसान भाई लोगों के खेत खाली नहीं होने के कारण वह अक्टूबर के लास्ट तक भी सरसों की बुआई करते हैं, तो भी वह अच्छी पैदावार दे जाती हैं। अब हम हमारी बारिश गिर गई थी और खेत खाली नहीं होने के कारण हम अब सरसों की बुआई अक्टूबर के लास्ट महीने में यानी चार पाँच दिन में हम इसकी बुआई करने वाले हैं। दोस्तों, दूसरा बिंदु आता है तापमान व मिट्टी। सरसों की फसल को 15 से 30 डिग्री सेल्सियस की आवश्यकता होती है। अगर साथ ही इसके मिट्टी की बात करें तो यह सभी मिट्टी में पैदावार अच्छी देती है, चाहे वह लाल मिट्टी हो चाहे वह काली मिट्टी हो। काली मिट्टी में थोड़ी अच्छी पैदावार देती हैं। अगली आती है उन्नत किस्में। दोस्तों, आप अपने क्षेत्र में प्रचलित सभी प्रकार की उन्नत किस्मों का चयन कर सकते हैं। दोस्तों, ये जलवायु के अनुसार और मिट्टी के अनुसार पैदावार देती हैं, तो आपके क्षेत्र में जो उन्नत किस्में लगाई जाती हैं आप उन्हीं उन्नत किस्मों का चयन कर सकते हो। दोस्तों, अगर हम इसकी उन्नत किस्मों का बात करें तो पायोनियर कंपनी की पैंतालीस छियालीस, बायर कंपनी की बावन बाईस और ए डी वी चार सौ चौदह, ये प्रमुख तीन हाइब्रिड वैरायटी है जो कि सबसे अधिक से अधिक उत्पादन देती हैं। चौथा बिंदु आता है खेत की तैयारी व खाद। दोस्तों, खेत की तैयारी आपको गहरी जुताई करना है। गहरी जुताई करने के बाद आपको उसमें दोलिया बना देनी चाहिए और फिर सरसों की बुआई करना चाहिए। और दोस्तों, अगर इसमें खाद की बात करें तो सरसों की बुआई के पहले खेत की एकड़ जुताई के समय आपको प्रति एकड़ 40 से 45 किलो यूरिया, 100 किलो एसएसपी यानी सिंगल सुपर फॉस्फेट एवं 30 के जी एम ओ पी पोटास खाद का प्रयोग आपको करना बहुत ही ज़रूरी होता है, तभी आप सरसों की अधिक से अधिक पैदावार ले सकते हो। दोस्तों, हमारा पांचवा बिंदु आता है बीजोपचार। दोस्तों, अगर आप थैली यानी पैकेट से सरसों की बुआई कर रहे हो तो वह बीज उपचार हुई होती है, लेकिन अभी सरसों की रेट ज़्यादा होने के कारण कुछ किसान भाई लोग अपने घर से सरसों की बुआई करते हैं। तो घर से सरसों की बुआई कर रहे हैं तो आपको उनका बीजोपचार करना बहुत ही ज़रूरी होता है। तो दोस्तों, अगर आप बीजोपचार कर रहे हैं तो आप कार्बनाजिम 12 परसेंट प्लस मैनकोजेब तिरसठ परसेंट डब्ल्यू पी वाले टेक्निकल का यूज करके आप सरसों के बीजोपचार कर सकते हैं और इसकी मात्रा पाँच ग्राम प्रति किलो रखना चाहिए। और अगर इसके बीज दर की बात करें तो बीज दर आपको डेढ़ से दो किलो प्रति एकड़ रखना चाहिए। दोस्तों, अगला बिंदु आता है सिंचाई प्रबंधन। दोस्तों, सरसों को सबसे कम पानी की आवश्यकता होती है और यह सरसों केवल दो से तीन पानी में काली मिट्टी में पककर तैयार हो जाती है। अगर आपके पास में हल्की मिट्टी है या पत्थरीली मिट्टी है तो उसमें आपको चार से पाँच पानी की आवश्यकता होती है। अगर दोस्तों हम इसके पानी के शेड्यूल की बात करें तो पहला पानी आपको बुआई के समय लगाना चाहिए और दूसरा पानी आपको 20 से 25 दिनों के बाद देना चाहिए और आपको तीसरा पानी जब फूल से फलियां बनना प्रारंभ हो जाती हैं उस समय पर दे देना चाहिए। इस प्रकार आपको सरसों की फसल में तीन बार पानी लगाना चाहिए। दोस्तों, अगला बिंदु आता है खरपतवार नियंत्रण। जैसा कि दोस्तों सरसों की फसल यानी सभी फसलों में खरपतवार का महत्वपूर्ण स्थान होता है। समय समय पर आपको खरपतवार नियंत्रण कर लेना चाहिए। तो दोस्तों, सरसों की फसल में भी अनेक प्रकार के खरपतवारों का खरपतवार नाशक दवा का प्रयोग किया जा सकता है। अगर आप बुआई के समय आप 24 घंटे के अंदर ही पेंदा मेथालिन का स्प्रे कर देते हो तो वह खरपतवार उगने नहीं देता है। या आप खेत में सरसों उगने के 15 दिन बाद भी आप इसमें स्प्रे कर सकते हो। उस समय पर भी कुछ दवाइयों का स्प्रे किया जाता है। दोस्तों, अगला बिंदु आता है खाद डालने का शेड्यूल। जैसा कि दोस्तों, अगर आपने सरसों की बुआई के समय एस एस पी खाद का प्रयोग किया है तो आपको फिर बाद में सल्फर डालने की आवश्यकता नहीं होगी। इसके साथ ही जब सरसों की फसल 20 से 25 दिन की अवस्था में हो जाती है, उस समय पर आपको यूरिया का प्रयोग करना चाहिए। और जब फसल में फलियों से फूल बनना प्रारंभ हो जाता है या जब आप अगली सिंचाई करते हो तो उस समय पर आपको यूरिया 40 से 45 किलो यूरिया प्लस 8 से 10 किलो सागरिका दानेदार का प्रयोग करना चाहिए। इस प्रकार आप इसमें खाद का प्रयोग करें, ज़्यादा खाद का प्रयोग आप इसमें ना करें। दोस्तों, हमारा अगला बिंदु आता है स्प्रे का शेड्यूल। जैसा कि दोस्तों, अगर हम सरसों में स्प्रे की बात करें तो अगर आप ज़्यादा अगेती बुआई कर रहे हैं तो उसमें फड़का लगने की समस्या ज़्यादा आती है, तो आप उस समय पर कुछ छोटी से इमिडाक्लोप्रिड वगैरह की आप इसमें शुरुआती अवस्था में 20 से 25 दिन के पहले स्प्रे कर सकते हो। और अगर आप पे जब फूल से फलियां बन रही हैं उस समय पर माहू दिखाई देते हैं तो आप साइपरमेथ्रिन, मेलाथियान जैसे पाउडर का प्रयोग कर सकते हैं, क्योंकि उस समय पर अपन स्प्रे नहीं कर सकते हैं क्योंकि सरसों बड़ी हो जाती है, उसके अंदर जाना बहुत ही मुश्किल होता है। तो आप साइपरमेथ्रिन या मेलाथियान जैसे पाउडर का प्रयोग कर सकते हैं। दोस्तों, अगर हम लास्ट में इसकी पैदावार की बात करें तो अगर आप उन्नत तरीके से और वैज्ञानिक तरीके से और मेरे बताए हुए तरीके से अगर खेती करते हो तो आप एक एकड़ में 12 से 14 और अधिक से अधिक किसान भाई लोग 15 क्विंटल प्रति एकड़ उत्पादन निकाल रहे हैं। दोस्तों, अगर हम कटाई की बात करें तो सरसों की कटाई तीन से साढ़े तीन महीने में हो जाती है और सबसे जल्दी कटाई सरसों की ही होती है। और यह पककर तैयार होने के बाद आप इसकी हार्वेस्टिंग करके इसको निकाल सकते हो। दोस्तों, एक बात यह है कि इसका भूसा भी बिकता है, इसलिए किसान भाई लोगों को इससे, इस फसल से अधिक से अधिक फ़ायदा होता है। तो आप भी समय रहते इस फसल की बुआई करके अधिक से अधिक मुनाफा कमा सकते हो। और दोस्तों, कुछ बीज वगैरह चाहिए तो मेरी शॉप है, मेरी शॉप से मैं आपको करके एड्रेस पर भिजवा दूंगा कुरियर के द्वारा। दोस्तों, बस वीडियो इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और अधिक से अधिक शेयर जरूर करें। धन्यवाद। जय जवान, जय किसान।